क्या ये कहा जा सकता है जो परिवार कह रहा है राकेश पंडिता का, रविंद्र रैना, कि कश्मीरी पंडित क्योंकि फिर से कोशिश कर रहे हैं Kashmir में आने की, जम्मू Kashmir में बसने की, और ये अलगाववादियों को, आतंकवादियों को रास नहीं आ रहा है और इसलिए एक बार फिर उनको निशाना बनाया जा रहा है?
लगातार पाकिस्तान की तरफ से इस तरह की कोशिशें होती है कि Kashmir घाटी में जो कश्मीरी हिंदू समाज के लोग हैं, कश्मीरी पंडित लोग हैं, जो कि भारतीय राष्ट्रवाद के प्रतीक हैं, उनको निशाना बनाया जाए और एक डर का माहौल बनाया जाए।
हम्म हम्म
हमको याद है जब 1990 के दशक में Kashmir घाटी से कश्मीरी हिंदू पंडितों को वहां से और सिखों को वहां से निकाला गया, उसके साथ साथ बड़ी तादाद में Kashmir के वो मुसलमान जो देशभक्त हैं उनको भी निशाना बनाया गया।
हम्म
बहुत बड़ी तादाद में Kashmir के देशभक्त, हिंदुस्तान का जज्बा रखने वाले मुसलमानों को भी मारा गया, उनको भी भगाया गया।
हम्म
और जब धीरे धीरे वहां की परिस्थितियां ठीक होना शुरू हो गई और ये लोग वापस अपने अपने घरों, अपने स्थान पर जाने का प्रयास कर रहे हैं, तो फिर से पाकिस्तान की ओर से इस प्रकार की साजिशें हो रही हैं कि डर का और खौफ का माहौल पैदा किया जाए, ताकि चाहे वो कश्मीरी पंडित हो, कश्मीरी सिख हो या Kashmir के राष्ट्रवादी मुसलमान हो जो वहां से भगा दिए गए 1990 के दशक में, वो वापस ना आए।
हम्म आप ये कह रहे हैं कि कश्मीरी पंडितों की वापसी से पाकिस्तान बौखला गया है। आप ये कह रहे हैं कश्मीरी पंडितों की वापसी से पाकिस्तान बौखला गया है।
जी बिल्कुल सही कहा आपने। अगर आप देखेंगे 1990 के दशक में किसने कश्मीरी पंडितों को वहां से निकाला था?
हम्म
कश्मीरी पंडित अपनी मर्जी से Kashmir से नहीं निकल के आए थे, बंदूक की नोक पर वहां तांडव किया गया था पाकिस्तान के आतंकवादियों ने।
हम्म हम्म
शरेआम वहां के मस्जिदों को आतंकवादियों ने अपने कब्जे में ले लिया था और मस्जिदों के स्पीकरों से वे अनाउंस करते थे।
हम्म
वहां के जो मस्जिद के मौलवी थे उनको भगा दिया गया था।
हम्म
एक किस्म से 90 के दशक में पाकिस्तानी आतंकवादियों ने Kashmir के सारे सिस्टम को हाईजैक कर दिया गया था। शरेआम पोस्टर लगाए जाते थे कश्मीरी पंडितों के, कश्मीरी सिखों के खिलाफ, और वहां से उनको भगाया गया, निकाला गया।
हम्म
और उसके बाद Kashmir के अंदर नरसंहार हुए, आपने देखा जम्मू के, डोडा के, रजौरी पुंछ के, किश्तवाड़ के, रामबन के, पुंछ के अंदर नरसंहार हुए।
हम्म
यहाँ के अंदर, जम्मू के अंदर, यहाँ उधमपुर के अंदर, कठुआ के अंदर लोगों को मारा गया।
हम्म
एक तांडव किया गया, लहूलुहान किया गया Kashmir की भूमि को कि यहाँ से ये सारी राष्ट्रवादी शक्तियां समाप्त हों।
नहीं तो फिर ये सवाल यहां पर रविंद्र रैना ये आता है कि जो 30 साल पहले हुआ वो 30 साल जो पहले हुआ वो अब नहीं होगा, इसको आप कैसे रोकेंगे?
लेकिन पाकिस्तान के मंसूबों को ना हमने कभी पहले कामयाब होने दिया है, ना आगे होने देंगे।
क्योंकि कश्मीरी पंडितों को एक बार फिर से निशाना बनाया जा रहा है। और मेरा सवाल सुन लीजिए, क्योंकि आपकी सरकार ने यह वादा किया था कि कश्मीरी पंडितों को फिर से घाटी में बसाएंगे, लेकिन अभी भी करीब 4000 से ज्यादा कश्मीरी पंडित हैं जो अलग अलग ट्रांजिट कैंपों में रह रहे हैं। कैसे सुरक्षा उनकी सुनिश्चित करेंगे आप?
लगातार भारतीय सेना, जम्मू Kashmir पुलिस और हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवान ताबड़तोड़ कार्रवाई कर रहे हैं आतंकवादियों के खिलाफ। लश्कर हो, जैश हो, हिजबुल मुजाहिदीन हो, इन सभी आतंकी संगठनों के सभी टॉप कमांडर्स को हमारे जवानों ने Kashmir के अंदर ढेर कर दिया गया है। ऑपरेशन ऑल आउट लगातार तेजी से आगे बढ़ रहा है। किसी सूरत में आतंकवादियों और उनके पनाह देने वाले लोगों को हम नहीं छोड़ेंगे। सेना को खुली छूट दी गई है। पुलिस और पैरामिलिट्री फोर्सेस लगातार जॉइंट ऑपरेशन करके Kashmir घाटी के अंदर इन सब का सफाया कर रहे हैं।
अच्छा ठीक है, मुझे मैं सेना या जम्मू Kashmir पुलिस पर उनके काम पर या किसी को कोई शक नहीं है या उनकी काबिलियत पर। मेरा सवाल कुछ और है, क्या इस हमें एक पैटर्न दिखता है? 2019 में 5 अगस्त को जब धारा 370 हटाई गई, तब से अब तक देखें, आप ज्यादा जानते होंगे, लेकिन मेरा रिसर्च ये कहता है कि 13 बीजेपी नेताओं की हत्या कर दी आतंकियों ने। आखिर बीजेपी नेताओं को ही निशाने पर क्यों ले रहे हैं आतंकी, या अधिकतर बीजेपी नेताओं को क्यों इस तरह मारा जा रहा है?
धारा 370 के कारण जम्मू Kashmir का हर एक नागरिक परेशान था, दुखी था। और आपने देखा जिस दिन धारा 370 को हटाया गया, जम्मू Kashmir के अंदर बच्चा बच्चा यहां खुश हुआ। वो हिंदू हैं, मुसलमान हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, गुज्जर बकरवाल हैं, पहाड़ी समुदाय के लोग हैं, महिलाएं हैं, पुरुष हैं, शिया हैं, सुन्नी हैं, बौद्ध हैं, लद्दाख के लोग हैं या जम्मू के डोगरा हैं, रेफ्यूजीज हैं। हर समाज के हर वर्ग में खुशी का माहौल आया और यही पाकिस्तान को जो है बर्दाश्त नहीं हो रहा है। जब धारा 370 को हटाया गया, सबसे बड़ा विरोध तो पाकिस्तान में हुआ। इमरान खान ने आके मुजफ्फराबाद, पाकिस्तान के नाजायज कब्जे वाले जम्मू Kashmir के अंदर आके रैली की, पैदल यात्रा की। लश्कर, जैश और हिजबुल वालों ने झंडे उठाकर पाकिस्तान के अंदर प्रदर्शन किए कि धारा 370 को वापस लगाओ। धारा 370 को अगर हमारे यहां लागू किया गया था तो इमरान खान को क्या तकलीफ थी?
नहीं देखिए अशोक, देखिए रविंद्र जी,
इसका ये साफ मायने है कि धारा 370 की आड़ में यहां आतंकवाद और अलगाववाद को बढ़ाया गया। इसीलिए जब धारा 370 को हटाया गया तो पाकिस्तानियों की ये बौखलाहट है, साजिश है और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को निशाना बनाया।
मैं आता हूं, फिर उसी सवाल पर आता हूं, लेकिन मैं बता दूं आपको इस वक्त मेरे साथ और भी पैनलिस्ट हैं।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लोग पाकिस्तान की इन बंदूकों से हम डरने वाले नहीं हैं।
रविंद्र रैना जी, मैं आपके पास धारा 370 का ही सवाल लेकर आता हूं। अब बिल्कुल कोई नहीं डर, कोई हिंदुस्तानी पाकिस्तान से नहीं डरता और ना डरेगा कभी।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।